जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका Sleepy Classes में। तो दोस्तों फ्यू मिनट सीरीज में आज हम बात करेंगे जो मुद्दा बहुत अभी चर्चा में है, war in Ukraine and sanctions on Russia. देखिए पिछले डेढ़ महीने से ही ये जो मुद्दा है न्यूज़ में चल रहा है। अब देखिए ऑब्वियसली अभी इस इशू को इग्नोर भी नहीं किया जा सकता, तो डेफिनेटली इस इशू को डिस्कस करना भी ज़रूरी है। देखिए आपने बहुत सारे मीम्स देख लिए होंगे, बहुत सारे वीडियोस देख लिए होंगे, यूक्रेन में क्या प्रॉब्लम चल रही है, रशिया ने क्या किया, अमेरिका ने क्या किया, ये सब आपने हमने एडिटोरियल्स में भी बहुत ब्रीफली डिस्कस किया है, तो ये सब आप अभी तक जान चुके होंगे। इस वीडियो में पर्पस है बात करने का कि जो सैंक्शंस लगाए गए हैं रशिया के ऊपर, देखिए दुनिया जहान की कंट्रीज, अमेरिका क्या, जापान क्या, यूके क्या, जर्मनी क्या, सभी सैंक्शंस लगा रहे हैं। अब सैंक्शंस का कोई घंटा फर्क पड़ेगा व्लादिमीर पुतिन को? लगता तो नहीं है। व्लादिमीर पुतिन अब इतने बेवकूफ़ भी नहीं है, उनको पता है कि भाई और तरीका क्या है अमेरिका के पास, अगर हम लड़ाई करते हैं, यूक्रेन को इन्वेड करते हैं, तो अमेरिका ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेगा, सैंक्शंस लगा देगा। तो सैंक्शंस लगाना रशिया के ऊपर कोई नई बात तो है नहीं, राइट। 2014 में भी जब क्रिमिया को नेक्स्ट किया था तभी भी सैंक्शंस लगाए गए थे। अब इस वीडियो में जानेंगे कि सैंक्शंस के रेपरकशंस क्या हैं, कौन से कौन से ऐसे एरियाज हैं जहां पे सैंक्शंस लगाने की बात करी गई है और इसके इंप्लीकेशंस, लॉन्ग टर्म इंप्लीकेशंस कुछ होंगे भी या नहीं होंगे, इसकी हम बात करेंगे। तो कन्फ्लिक्ट की बात करें, जैसे कि आप जानते हैं, देखिए अब व्लादिमीर पुतिन बहुत ही कैटेगोरिकली कह चुके हैं कि भाई आपने जो 1991 में 1997 में जो अमेरिका ने कस्में खाई थी, जो वादे किए थे कि भाई हम ईस्टवर्ड एक्सपेंशन नहीं करेंगे नेटो का, तो आप उन वादों पे खड़े उतरिए। 2008 में पता नहीं अमेरिका को क्यों लगा, अमेरिका ने अननेसेसरली, वैसे ये रेलेवेंट नहीं था, लेकिन 2008 में अमेरिका की माने तो अमेरिका ने नेटो को कहा कि भाई आप जॉर्जिया को, यूक्रेन को भी अपने नेटो के हिस्से में डाल लो। अब ये जरूरी नहीं था। अब इससे डेफिनेटली व्लादिमीर पुतिन बहुत भड़के थे। 2014 में क्या हुआ, 2014 में व्लादिमीर पुतिन ने क्रिमिया को नेक्स्ट कर लिया। व्लादिमीर पुतिन बार बार ये बात कह चुके हैं दैट देखिए आपने दर्जन देशों को नेटो के हिस्से में डाल लिए जो किसी जमाने में सोवियत यूनियन का हिस्सा होते थे। और हमको ये भी पता है कि व्लादिमीर पुतिन बार बार कहते रहते हैं कि भी जो सोवियत यूनियन का डिसइंटीग्रेशन हुआ था ये सबसे अनफॉर्चुनेट बात थी ट्वेंटियथ सेंचुरी की। अब वो ये कह रहे हैं कि भैया ये लक्ष्मण रेखा है, यूक्रेन को अगर आपने पकड़ा ना, यूक्रेन को अगर आपने नेटो में किया तो फिर हमसे बुरा कोई नहीं होगा। अब इस बात को बार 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 व्लादिमीर पुतिन, चाहे बराक ओबामा थे पहले, चाहे डोनाल्ड ट्रंप थे, चाहे जो बाइडन आ गए, बार बार कह रहे हैं कि भाई यहाँ पे इंटरफेरेंस अपनी मत करो। तो अगर हम इसके शुरुआत की बात करें तो क्रिमियन पेनिनसुला के एनेक्सेशन से शुरू हुआ था। तो जब क्रिमियन पेनिनसुला को एनेक्स किया गया था तब भी, भी अमेरिका के पास क्या रास्ता था, तब बराक ओबामा थे प्रेसिडेंट, तब सैंक्शन लगा दी रशिया पे, इंक्लूडिंग इकोनॉमिक सैंक्शंस। ठीक है, अब वॉशिंगटन अब आज के टाइम पे तो ये कह रहा है कि अभी 22 फरवरी को, देखिए 24 फरवरी को हमने टीवी में उठ के देखा सुबह कि अभी रशिया ने इन्वेड कर दी यूक्रेन को, लेकिन 22 फरवरी को ही अमेरिका ने सैंक्शंस बहुत ज्यादा फियर्स सैंक्शंस लगा दिए थे। अब अमेरिका का कहना है कि भाई हम तो बहुत ही फियर्स सैंक्शन लगाएंगे, बहुत सिवियर सैंक्शंस लगाएंगे। यार रशिया को भी पता है, व्लादिमीर पुतिन को भी पता है कि ज्यादा से ज्यादा वो सैंक्शंस ही लगा लेंगे, इतने बेवकूफ नहीं है। इस बात की प्लानिंग वो काफी लंबे अरसे से कर रहे हैं। लेकिन वो ये बात भी कहना चाह रहे हैं कि मेरे को किसी बात का डर नहीं है, आज मैं वो कमजोर रशिया नहीं हूं 2014 वाला, आज मैं बहुत तगड़ा हो चुका हूं। ठीक है, आज अगर हम फॉरेक्स रिजर्व्स की बात करें, अगर हम उनके करंट अकाउंट सरप्लस की बात करें, अगर डेट टू जीडीपी रेशियो की बात करें, तो Russia is at a much much better position what it was in 2014।
अब क्या ये वाकई में बड़े फियर्स सैंक्शंस हैं? तो जैसे कि फरवरी 22 को ये रोल आउट करे गए थे, तो बाइडन के एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा कि भाई इतने ज़्यादा हम बुरा कर देंगे, इतनी ज़्यादा फिर सैंक्शन लगा देंगे कि Russia it will cripple out, कि रशिया की जो एबिलिटी है to do business, to raise money from international financial institutions, वो बहुत ज़्यादा बदतर हो जाएगी। हाँ, लेकिन at the same time America ने इतनी दरियादिली जरूर दिखाई ये कह के कि भाई व्लादिमीर पुतिन के ऊपर सैंक्शन जो लगा रहे हैं, रशिया के ऊपर जो सैंक्शन लगा रहे हैं, कोशिश करेंगे कि ऑर्डिनरी जो रशियंस हैं उनको ज़्यादा इस बात का प्रभाव ना पड़े। ठीक है, अब जो सैंक्शंस लगाए हैं रशिया के ऊपर, now they will limit Russia's power to raise money abroad, but does Russia really care about it? अब हम वॉर क्लाउड्स की बात करें, जो 24 फरवरी से जो लड़ाई शुरू हुई थी, देखिए यूक्रेन क्राइसिस को लेके हमने फ्यू मिनट सीरीज एक ऑलरेडी डिस्कस किया था 28 जनवरी को, तो इस वीडियो के एंड में एक लिंक मैं आपको जरूर दिखा दूंगा, अगर आपने क्राइसिस इन यूक्रेन के बारे में थोड़ा और समझना है तो उसके बारे में बहुत विस्तार में वहां पर बात करी गई थी। देखिए आप जैसे कि जानते हैं, ये बात मैंने तभी भी कही थी, अब फिर कह देता हूँ कि जो यूक्रेनियंस और रशियंस की बात करें, जितना प्रेम, जितना प्यार, जितना इमोशनल बॉन्ड रशियंस का यूक्रेनियंस के साथ है कि भाई हमारे सिविलाइजेशनल टाइज हैं, कि भाई हम भाई भाई हैं, उतना इतने ज़्यादा डीप और इमोशनल टाइज रशियंस के किसी भी और former Soviet Union member state के साथ नहीं है। ठीक है, अब जब क्रीमिया को नेक्स्ट किया 2014 में, ठीक है, तो वहां पे जो ईस्टर्न यूक्रेन वाला हिस्सा था, यानी कि जो डॉनबस रीजन है, तो वहां के जो दो प्रोविंसेस हैं डोनेट्स और लुहांस्क, तो वहां पे काफी ज्यादा प्रो रशियन लोग पाए जाते हैं, प्रो रशियन फोर्सेज हैं, सेपरेटिस्ट हैं, यानी कि they want to separate from the Ukraine mainland and they want to have their own autonomy and they are pro Putin. Now अब जब रशिया ने इन्वेड किया यूक्रेन के ऊपर, अभी जब रिसेंटली दो दिन पहले, तो रशिया ने ये बहाना यूज किया कि भी हम ना अपनी जो आर्मी को भेज रहे हैं ईस्टर्न यूक्रेन में, they are being deployed as peace keeping forces, ताकि वो जो सेपरेटिस्ट हैं या जो हमारे रशियन एथनिक माइनॉरिटीज हैं living in Donetsk and Luhansk region, उनको हम प्रोटेक्ट कर सके। ये तो बहाना था, ये तो पता ही था। देखिए बहुत सारे डिफेंस एक्सपर्ट्स तो ये कह रहे थे कि नहीं नहीं व्लादिमीर पुतिन इतनी बेवकूफ़ी नहीं करेंगे कि वो लड़ाई नहीं करेंगे, यूक्रेन को इन्वेड नहीं करेंगे, लेकिन the writing was on the wall. Vladimir Putin खुला चैलेंज कर रहे थे कि आपने जो करना है कर लो, मैं तो इस एरिया को अक्वायर करके ही रहूंगा, कि भाई बहुत हो गया, इनफ is enough, तो मैं तो ये जो मैंने सोचा वो मैं करके ही रहूंगा। अब देखिए, अब लड़ाई यूक्रेन में हो, कहीं मर्जी हो, तो it is not only a disaster for the country but for the whole world. अभी हम पैंडेमिक से बाहर निकले हैं, तो अब ठीक है, अभी क्लाइमेट चेंज की बात करें, पैंडेमिक की बात करें, इस तरह के मुद्दे और ज़्यादा अहम मुद्दे हैं जिससे दुनिया को लड़ना है, है ना, दुनिया को यूनिटी दिखानी है। तो अब किसी भी किस्म की लड़ाई हम नहीं चाहेंगे कि हो, इस लड़ाई को और एग्रीवेट किया जाए, लेकिन अभी तो नहीं लग रहा कि लड़ाई अभी रुकेगी इतनी जल्दी, कि डी एस्केलेशन इतना जल्दी होगा। तो व्लादिमीर पुतिन बार बार कह रहे थे कि भाई देखो, मेरी सीधी एक डिमांड है कि भाई यूक्रेन ने अपनी सिक्योरिटी बढ़ानी है, that shouldn't be at the cost of NATO. ठीक है, अभी आप मेरे, अगर आप मेरे बैकयार्ड में ही आ रहे हो, अगर आप अगर आप मेरे घर के बिल्कुल दरवाजे पे आ रहे हो और आप वहां पे वो एरिया एक्वायर करना चाहते हो, तो मैं तो आपके डिप्लॉय, आप जहां पे मिसाइल्स डिप्लॉय करेंगे यूक्रेन में, तो वो तो फिर पांच मिनट की दूरी होगा जो रशिया और यूक्रेन का बॉर्डर होगा। तो security of one military alliance can not be the cost of the other. इस बात को लेकर वो बहुत कैटेगोरिकली क्लियर थे। यही इशू को रेस करके उन्होंने यूक्रेन को इन्वेड किया। ठीक है, तो बहुत ब्रीफली, ये आपका लुहांस्क रीजन है, ये डोनेट्स्क है, तो ये पूरा का पूरा ये डॉनबस एरिया है ईस्टर्न यूक्रेन का।
तो यहाँ से तो लड़ाई शुरू हो जाती है। अब सैंक्शंस की बात करें, सैंक्शंस सैंक्शंस तो इकोनॉमिक सैंक्शंस तो अमेरिका ने 22 फरवरी को कह दिया था, तो जो बाइडन तो पिछले डेढ़ महीने से ही बोली जा रहे थे कि भी व्लादिमीर पुतिन किलर हैं, वो इन्वेड करेंगे, he can invade any day any day, तो वो बोली जा रहे थे, ठीक है। अब 22 फरवरी को उन्होंने सैंक्शन लगा दिए। अब यहाँ पे जो अब सैंक्शंस लगाए हैं उनके रेपरकशंस क्या और किन किन एरियाज में सैंक्शंस लगाए गए वो बात करते हैं। तो ठीक है, सैंक्शंस लगाए गए हैं mainly to target Russia's access to financial market, but the question is कि जो सैंक्शंस 2014 में लगाए गए थे या जो अभी लगा रहे हैं, will they really hurt Russia's economy? अब ये इट्स अ डिवाइडेड हाउस। देखिए हर किसी के अपने ओपिनियंस हो सकते हैं। ज्यादातर लोग कह रहे हैं, कुछ लोग हैं जो कह रहे हैं कि भी सैंक्शंस रशिया की इकोनॉमी को तबाह कर सकते हैं, लेकिन इंटरेस्टिंगली अगर हम फैक्ट्स और फिगर्स की माने, रशिया की इकोनॉमी पिछले आठ साल में बहुत ज्यादा बेटर हुई है। आज रशिया के 650 बिलियन डॉलर से ज्यादा फॉरेक्स रिजर्व्स है, in fact the fourth largest forex reserves across the world. अगर हम डेट टू जीडीपी रेशियो की बात करें तो आज रशिया का डेट टू जीडीपी रेशियो सिर्फ अठारह परसेंट है। सो एंड सो कि जब रशिया, जब हम पैंडेमिक टाइम में जब हमने एंटर किया था 2020 में, तभी भी रशिया का जो डेट टू जीडीपी रेशियो था वो बहुत कम था, ठीक है। Now there is a growing alternative view कि जो इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाने का जो बिजनेस है that has not been very effective, खास करके in the case of Russia. और रशिया आज के टाइम पे बहुत ज्यादा सक्षम है। रशिया ने अपने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, अपनी इकोनॉमी को काफी हद तक इस तरह से आइसोलेट कर लिया था कि रशिया प्रिपेयर्ड था कि अगर सैंक्शंस लगेंगे भी तो we will be better prepared. तो ऐसा लग रहा है कि जो रशिया ने अभी मूव किया है डोनेट्स्क और लुहांस्क रीजन को ऑक्यूपाई करने के लिए, तो ऐसा लग रहा है कि जो वॉशिंगटन अब सैंक्शंस लगा रहा है it is likely to be symbolic rather than very substantial, कि कुछ कुछ कंक्रीट नहीं होने वाला। अब रशियन इकोनॉमी इन 2022 वर्सेस इन 2014 की बात करें, 2014 में देखिए दो बातें बहुत जरूरी है समझने वाली। 2014 में एक तो आपका जो ग्लोबल ऑयल प्राइसेस थे उसमें क्रैश आया था, ठीक है, आपको याद होगा तब नए नए मोदी जी भी प्रधानमंत्री बने थे तो तेल के दाम काफी कम हो गए थे, है ना। तो एक तो ऑयल प्राइस में क्रैश आया था। अभी ऑयल की अगर बात करें तो ब्रेंट की बात करें तो 105 डॉलर्स पे चल रहा है वो, ठीक है। तो अब देखिए, अब आज के टाइम पे वो सिचुएशन नहीं है, बिकॉज रशिया के पास भी एक्सपोर्ट करने को है तो क्या है, या तो डिफेंस इक्विपमेंट्स है या ऑयल है या नेचुरल गैस है, तो यहाँ पे तो लेवरेज है। दूसरी बात, रशिया की इकोनॉमी बहुत ही वीक थी। रशिया देखिए 2008 में ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया था जिसके चलते ग्लोबली सारी इकोनॉमीज में बहुत कंट्रैक्शन देखने को मिला था। तो 2014 में ना ही उतने फॉरेक्स रिजर्व थे रशिया के पास, ना ही उतनी स्ट्रेंथ थी। अगर आज की बात करें, over the last seven years, Moscow has been able to stabilize the financial system and has nearly around about $635 billion in gold and forex. ठीक है, तो possible western sanctions against the Russian banks they could lead to surge in market volatility. देखिए स्टॉक मार्केट तो पूरे देश विदेश की बात करें अभी सब जगह पे ही रेड पे, अभी हर जगह तो क्रैश आया हुआ है स्टॉक मार्केट्स में, तो ठीक है शॉर्ट टर्म वोलेटिलिटी की बात करें होगा, लेकिन Russia will be more than likely to be able to withstand these restrictions due to its abundant forex reserves. तो ज्यादा कुछ ज्यादा हार्म नहीं होगा। अब नॉर्ड स्ट्रीम टू की बात करें, ठीक है, तो मैंने उस दिन भी कहा था कि ये कोई वन प्लस का फोन नहीं है। नॉर्ड स्ट्रीम टू यानी कि this is a gas pipeline जो कनेक्ट करता है from the Arctic shelf of Russia, the western Siberia to Germany, ठीक है। तो ये बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, ग्यारह बिलियन डॉलर की इसमें इन्वेस्टमेंट लग चुकी है। तो अगर हम इस पाइपलाइन की लेंथ की बात करें तो ये ये जो ग्रीन डॉटेड है this is the Nord Stream two pipeline. अगर हम इसकी लेंथ की बात करें तो ये लगभग बारह किलोमीटर की इसकी लेंथ है। देखिए अब रशिया के पास जैसे मैंने बताया कि अबंडेंट रिजर्व्स है नेचुरल गैस के, ऑयल के। तो अब यूरोपियन यूनियन की जो इकोनॉमी है दोस्तों, जर्मनी की बात करें, फ्रांस की बात करें, ऑस्ट्रिया, इटली, ये बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है रशिया के नेचुरल गैस के ऊपर। अगर अमेरिका की माने, अमेरिका का ये कहना है कि ये जो नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन है ये तो एक तरह का जियोपॉलिटिकल टूल है रशिया के हाथ में कि कैसे वो अपनी बार्गेनिंग और अपनी लेवरेज ज़्यादा बढ़ा सकता है, कि कैसे वो यूरोपियन यूनियन के देशों को और वल्नरेबल कर, सक, कर सकता है कि देखो भी आप उनसे पंगा लेके देखो मैं आपको गैस नहीं एक्सपोर्ट करूंगा। तो यहाँ पे अमेरिका ने बार बार कहा था कि अमेरिका को तो यहाँ पे एक जश्न मनाने का मौका मिल गया। अमेरिका ने बोला कि अब सैंक्शन लगा देंगे तो यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज का रशिया के साथ रशिया के साथ इंपोर्ट करना नेचुरल गैस का थ्रू दिस पाइपलाइन वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो अमेरिका ने क्या बोला, अमेरिका ने ये कहा इन कंट्रीज को, यूरोपियन यूनियन कंट्रीज को, जर्मनी को खास करके, यार क्या हो गया इसमें, आप हमसे ले लीजिए नेचुरल गैस, कतर से ले लीजिए, दुबई से ले लीजिए, आप रशिया के ऊपर डिपेंडेंट क्यों हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम नॉर्ड स्ट्रीम टू की बात करें, इसमें बहुत इन्वेस्टमेंट लगी है, ठीक है। It is very critical for Germany. Germany को बहुत ही कम दाम में, बहुत चीप प्राइस में नेचुरल गैस मिल रहा था रशिया से। अभी तो जर्मनी ने भी ब्लॉक कर दिया वो मूव, ठीक है। अब इसके ऊपर भी सैंक्शन लग चुके हैं इस प्रोजेक्ट के ऊपर। अगर हम नॉर्ड स्ट्रीम टू की बात करें तो एक फैक्चुअल चीज यहाँ पे समझने को ये कि जो कैपेसिटी है ये, अगर नॉर्ड स्ट्रीम वन पाइपलाइन की बात करें तो 55 billion cubic metres of gas supply करती थी। अगर नॉर्ड स्ट्रीम टू की बात करें तो इसकी जो कैपेसिटी है that is 110 billion cubic metres, ठीक है। अगर हम जर्मनी नॉर्ड स्ट्रीम टू की बात करें तो जर्मनी ने, अब देखिए जर्मनी को भी ये पंगा नहीं लेना अमेरिका के साथ, क्योंकि जर्मनी नेटो अलाय भी है अमेरिका का, ठीक है। तो ऑब्वियसली अब जर्मनी अमेरिका के अगेंस्ट खड़े होकर नहीं कह सकता कि भी मैं रशिया के साथ ही हूँ, मैं रशिया से गैस इंपोर्ट करता रहूंगा। तो अब प्रेशर में आके अब जर्मनी के भी नए नए चांसलर बने हैं, ओलाफ स्कॉल्स, बातचीत उन्होंने भी करी। फ्रांस के जो प्रेसिडेंट हैं, जर्मनी के जो चांसलर हैं, वो गए थे बात करने पुतिन के साथ, लेकिन चलो बात नहीं बन पाई। पुतिन बहुत एडमेंट थे कि भाई मैंने जो करना है वो मैं करके रहूंगा, मेरे साथ आप नेगोशिएट करो, बातचीत करो, जो मेरी मांगे हैं वो पूरे करो, तो फिर मैं नहीं कोई इन्वेड करूंगा यूक्रेन को। बट एनी हाउ वो टॉक्स भी किसी काम की नहीं आई। अब जर्मनी ने सस्पेंड कर दिया अपना जो ट्रेड था, अपना जो गैस इंपोर्ट का जो बिजनेस था फ्रॉम रशिया, ठीक है। अब जो बाइडन बार बार ये कह रहे थे कि भाई ये जो नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन है ये बिल्कुल नहीं रहने वाली है, अगर किसी भी चांस में अगर यूक्रेन के ऊपर इन्वेड किया रशिया ने तो मैं ये बात इंश्योर करूंगा कि कोई भी देश रशिया के साथ इंपोर्ट नहीं कर पाएगा, खास करके नेचुरल गैस बिल्कुल नहीं कर पाएगा। अगर अब ये इस प्रोजेक्ट की बात करें नॉर्ड स्ट्रीम टू की, तो जर्मनी जो है it is the biggest beneficiary of this pipeline, followed by Austria, Italy and many other central and eastern European countries as well. अब स्विफ्ट बैन की बात करें यहाँ पे तो दोस्तों स्विफ्ट सिस्टम क्या है? Society for world wide interbank financial telecommunication. तो बेसिकली क्या है, अब अगर आपने पैसे, अगर रशियंस की बात करें, पैसे बाहर भेजने हो, पैसे रिसीव करने हो, उसके लिए सिस्टम यूज किया जाता है। तो ये जो सिस्टम है this does not actually moves money, ये एक मिडलमैन की तरह काम करता है कि जो इंफॉर्मेशन ऑफ द ट्रांजैक्शन उसको वेरीफाई करता है। तो ये एक सिक्योर प्लेटफॉर्म है फॉर द फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, जहां से आप एक्सचेंज कर सकते हैं इंफॉर्मेशन, जो भी आप पैसे बाहर भेज रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, तो जो भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हो रही हैं। अब रशिया को सिस्टम से बाहर कर दिया, तो यूएस ने इससे पहले ईरान को भी सिस्टम से बाहर किया था over its nuclear programme, nuclear enrichment programme. लेकिन बट जो स्विफ्ट सिस्टम का कंट्रोल है वो ब्रसेल्स के हाथ में है, अमेरिका के हाथ में नहीं है एक्चुअल में। But kicking Russia out of SWIFT.
Out of this system, the Society for Worldwide Interbank Financial Tele Telecommunication, this has repercussions for the other economies in the European Union as well, especially Germany, which is a key ally of America. But also Germany has been very dependent on Russia for the import of natural gas and oil. Export controls की बात करें तो यूएस एक्सपोर्ट कंट्रोल्स को रशिया, जो यूएस एक्सपोर्ट कंट्रोल्स अब लगाएगा, that can cut off Russia from the technology which is very critical, which is very much required for making fighter jets, passenger jets, war planes, smartphones. तो इस टेक्नोलॉजी से रशिया कट हो सकता है, ठीक है। This could also include adding Russia to the most restrictive group of countries for the export control purposes. तो इसके अलावा और कौन से देश हैं जो इस restrictive group of countries में शामिल हैं? तो क्यूबा हो गया, ईरान हो गया, नॉर्थ कोरिया हो गया, सीरिया हो गया, ठीक है। तो which would mean कि जो रशिया की एबिलिटी है to obtain the integrated circuits, अगर हम हार्डवेयर की बात करें या प्रोडक्ट्स कंटेनिंग इंटीग्रेटेड सर्किट्स की बात करें, तो वो जो एबिलिटी है टू एक्सेस दीज थिंग्स वो रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी। अब Sanctions ऑन इंडिविजुअल्स की बात करें, बिजनेस बिजनेस एंटिटीज की बात करें, तो वैसे तो अमेरिका कह रहा है कि भी हमारी कोशिश है कि जो Sanctions लगा रहे हैं हम रशिया के ऊपर, ये ऑर्डिनरी रशियंस को सबसे कम इंपैक्ट करें, ठीक है। अब यहां पे एक बात समझने को ये है कि US and its allies aims to impose sanctions which which will compel, ये बहुत फनी बात है, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। तो अमेरिका को अगर ऐसा लगता है कि भी अमेरिका और दो चार और देश अगर रशिया के ऊपर सैंक्शन लगा देंगे, उससे व्लादिमीर पुतिन अपना रास्ता बदल लेगा, अपनी रणनीति बदलेगा, तो ऐसा नहीं होने वाला। व्लादिमीर पुतिन डटा हुआ है, वो कह रहा है आपने जो करना है करो, मैं खुलेआम आपको चैलेंज कर रहा हूं। एट द सेम टाइम कोशिश है कि ये जो इंपैक्ट्स हैं Sanctions के ऑर्डिनरी रशियंस के ऊपर कम हो, लेकिन Sanctions कुछ इंडिविजुअल्स के ऊपर जरूर लगाए गए हैं जो बहुत पावरफुल हैं, ठीक है। उनका नाम है स्पेशली, वो कौन सी कैटेगरी में आते हैं? स्पेशली डेजिग्नेटेड नेशनल्स में आते हैं। तो इसमें कुछ ऐसे इंडिविजुअल्स हैं, कुछ ऐसी कंपनीज हैं which are owned and controlled by powerful people और एक्टिंग ऑन बिहाफ, अब यहाँ पे टारगेटेड कंट्री यानी कि रशिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो कोई पावरफुल इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, कंपनीज हैं, who are you know controlling a sizable uh, number of sectors in the economy of Russia, तो उनके ऊपर यहाँ पे लगाया गया है, बैन लगाया गया है। ट्रेडिशनली जो उनके असेट्स हैं, स्पेशली डेजिग्नेटेड नेशनल्स के, इन इंडिविजुअल्स के, उनके असेट्स को ब्लॉक किया जाएगा, उनके बैंक अकाउंट्स को फ्रीज किया जाएगा, and US is almost completely prohibited from dealing with these people और विद these individuals और एंटिटीज व्हाटएवर। इंडिया के डिप्लोमेटिक डिलेमा की बात करें, अब अमेरिका ये कह रहा है कि भी जब तक आप टेरिटोरियल इंटेग्रिटी की बात करते हो, टेरिटोरियल सोवरेनिटी की बात करते हो, तो आप चाइना का लेके वहां पे बहुत, अब अमेरिका ये बात इंडिया को कह रहा है कि भी आपने चुपी बनाई हुई है, लेकिन जब चाइना की बात आती है, जब टेरिटोरियल इंटेग्रिटी की बात आती है, टेरिटोरियल सोवरेनिटी की बात आती है, तब तो आप बहुत हंगामा मचाते हैं, ठीक है, चाहे वो अक्साई चीन की बात करें, चाहे वो अरुणाचल की बात करें, तो अभी आप चुप क्यों हैं? अब ये इंडिया के लिए भी डिप्लोमेटिक चैलेंज रहेगा। देखिए, इंडिया एकदम से रातों रात अपने टाइज रशिया के साथ नहीं बदल सकता। इंडिया को ये बात रिकॉग्नाइज करनी बहुत जरूरी है कि जो रशिया के कंसर्न्स हैं वो लेजिटिमेट हैं। इतने सालों से व्लादिमीर पुतिन कही जा रही है कि भाई मेरे को कोई लेना देना नहीं नेटो से, लेकिन आप मेरे बैकयार्ड में तो मत आओ, आप मेरे दरवाजे के बाहर तो मत आओ, आप जो मेरा फॉर्मर स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस था उन उन एरियाज को तो कंट्रोल करने की मत कोशिश करो।
आपने दर्जन देशों को नेटो का हिस्सा बना लिया है, अब यूक्रेन को आप हिस्सा तो ना बनाओ ना। अब ये इनके कंसर्न्स लेजिटिमेट हैं और वो तो बार बार व्लादिमीर पुतिन कह रहे हैं कि जितनी मर्जी बातचीत करनी, नेगोशिएशन करनी आप करिए, लेकिन ऐसे धक्का तो मत करिए ना। तो इंडिया को ये रशिया का स्टैंड समझना भी बहुत जरूरी है। At the same time India आज के टाइम पे इंडो पैसिफिक में अमेरिका के साथ बहुत सिनर्जी दिखा रहा है। हम क्वाड की बात करें, अमेरिका की एनर्जी इटसेल्फ पिछले एक साल से जब से अफगानिस्तान से विड्रॉ किया है तो अमेरिका की एनर्जी ज्यादातर कहां पे फोकस्ड है, इंडो पैसिफिक में फोकस्ड है। तो अब लेकिन हम एकदम से रातों रात हम ना अमेरिका के साथ रिलेशंस बिगाड़ सकते हैं, ना हम रशिया के साथ बिगाड़ सकते हैं। अब रशिया के साथ तो हमारे कितने पुराने संबंध है, नेहरू जी के टाइम से संबंध है, तो हमारा जो मिलिट्री हार्डवेयर है वो सारा रशियन ओरिजिन का है। उसके अलावा हमारे लिए कंसर्न और भी है कि हमारे बहुत सारे जो बच्चे हैं, ठीक है, जो medical degrees, MBBS degree pursue करने के लिए यूक्रेन में जाते हैं, तो बीस हजार से ज्यादा इंडियन स्टूडेंट्स हैं जो वहां पे भी ट्रैप्ड है, तो उनका इवैक्यूएशन प्रोसेस की बात करें, ये सब चिंताएं हैं अभी उस चीज की भी लेके। Now it is a debate within the Indian establishment about what to choose. अब यहां पे कंफ्लिक्ट क्या रहेगा, प्रिंसिपल और वैल्यूज एक तरफ और प्रैक्टिकलिटी, प्रैग्मेटिज्म एंड इंटरेस्ट एक तरफ। हमारे इंटरेस्ट रशिया के साथ भी हैं, हमारे इंटरेस्ट अमेरिका के साथ भी हैं, ठीक है। अभी वो एस फोर हंड्रेड मिसाइल्स हमने इंपोर्ट करी थी रशिया से, तो उसके चलते हमारे ऊपर बहुत डर था कि कैटसा सैंक्शन का जो कानून है इंडिया के ऊपर भी लग सकता है, लेकिन समहाउ कैटसा सैंक्शन में कुछ ऐसी प्रोविजन थी कि भाई इंडिया को वेव ऑफ भी किया जा सकता है उस प्रोविजन में से। लेकिन अभी अभी बहुत चैलेंजिंग रहेगा बिकॉज अमेरिका की माने अमेरिका ने तो बहुत ही हार्श सैंक्शंस लगाए रशिया के ऊपर, तो अभी इंडिया कैसे इंगेज करेगा रशिया के साथ। एट द सेम टाइम 2014 में भी और आज भी इंडिया ने यही बोला है कि भैया आप डिप्लोमेटिकली जो ये जो मुद्दा है इसको रिजॉल्व कर लीजिए, ज्यादा लड़ाई क्यों करनी है। लेकिन इंडिया ने कैटेगोरिकली रशिया के अगेंस्ट या वो अग्रेशन, रशियन अग्रेशन वर्ड नहीं यूज किया। Can anything stop Putin? Now the Russian economy has worked to sanction proof itself since 2014. तो रशियन बैंक्स की अगर हम बात माने तो Russian banks they have they have the ability to survive without having access to any kind of international financial system. अभी आज के टाइम पे तो sanctions on the current production of oil and gas that that can have that can also have an impact, but that impact will also be felt not only in Russia but also in US and Europe, because वहां पे भी तो तेल के दाम बढ़ेंगे। तो जो sanctions which were put in place were not the most severe option available for America. Now they have targeted institutions specific to raising funds and Russia's defense sectors instead of institutions that ordinary Russians use. तो यहाँ पे sanctions की अगर हम बात देखें तो यहाँ पे ये माना जा रहा है कि जो sanctions रशिया के ऊपर लगाए जा रहे हैं वो ordinary Russians को इतना impact नहीं करेंगे जितना जो रशिया के जो बड़े financial institutions हैं या specially designated nationals हैं उनको ज्यादा impact करेंगे। अब यहाँ पे बात करें फोर्ट्रेस रशिया की ना, अब यहाँ पे कुछ बातें समझने को यहाँ पे ये आ जाती हैं। देखिए जो 2014 में सैंक्शंस रशिया के ऊपर लगाई थी उससे रशिया पिछले 6-7 साल में और मजबूत हुआ था। तो रशियन इकोनॉमी की बात जैसे मैंने आपको बताया था, देखिए वैसे रशिया कोई बहुत इतनी अच्छी इकोनॉमी नहीं है जो 1991 से पहले यूएसएसआर था, लेकिन नेवरदलेस आज के टाइम पे रशिया के forex reserves around about 650 billion dollars के आसपास हैं। जब पैंडेमिक क्राइसिस में जब रशिया एंटर किया था तो उसका जो गवर्नमेंट डेट था that was the lowest amongst the 20 large emerging economy, so just 14% of the GDP. ठीक है, तो जो ट्विन शॉक्स थे 2014 के, चाहे डिक्लाइन इन ऑयल प्राइसेस की बात करें, चाहे जो रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए थे after the annexation of Crimea, उससे व्लादिमीर पुतिन को इस बात का सबक मिल गया था कि भाई अब बहुत हो गया, इनफ इज इनफ, मेरे को अपनी इकॉनमी को और स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। तो व्लादिमीर पुतिन तो डिटर्मिन्ड थे कि यूक्रेन तो ये मुझसे नहीं ले पाएंगे, यूक्रेन नहीं मुझसे छीन पाएंगे, लेकिन व्लादिमीर पुतिन को यह भी पता था कि मेरे को अपनी इकॉनमी को और स्ट्रेंथन करना पड़ेगा कि भैया अगर मेरे को नेगोशिएटिंग टेबल पे आना है, अगर मेरे को बार्गेनिंग करनी है, उसके लिए मेरे को अपनी पोजीशन और स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी। तो व्लादिमीर पुतिन ने वो करा पिछले आठ सालों में। तो वो बेवकूफ़ नहीं है जिन्होंने आज अटैक कर दिया यूक्रेन के ऊपर, ये एक वेल प्लान्ड स्ट्रैटेजी थी व्लादिमीर पुतिन की, ठीक है। तो Russia short term foreign debts amount to barely ten percent of its foreign currency reserves. तो पैंडेमिक के चलते तो जो अगर हम डेट टू जीडीपी रेशियो की बात करें, कितने सारे देशों का डेट टू जीडीपी रेशियो तो 80% 90% से ऊपर से भी ऊपर पहुंच गया था। लेकिन रशियन इकोनॉमी की अगर हम बात देखें तो रशियन इकोनॉमी अभी काफी वेल पोजिशनड है। तो अंत में कंक्लूजन ये निकलता है that it will take more than the sanctions, जो भी सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं, चाहे जापान लगाए, चाहे रशिया, चाहे यूके लगाए, चाहे जर्मनी लगाए, तो it will take more actions required by these countries rather than just imposing sanctions. तो ये तरीका आप काम नहीं करने वाला। तो दोस्तों अगर आप और जानना चाहते हैं क्राइसिस इन यूक्रेन के बारे, तो इसके बारे डिटेल में क्राइसिस इन यूक्रेन की अगर हम बात करें, हिस्ट्री की बात करें, बैकग्राउंड की बात करें, कंफ्लिक्ट की बात करें, तो ये सब बातें 28 जनवरी 2022 को फ्यू मिनट सीरीज में शेयर किया गया था। तो आप ये वीडियो जाके देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा। और अगर एडिटोरियल्स की बात करें, जैसे आपको पता है कि एडिटोरियल एनालिसिस हमारा रोज शाम मंडे टू सैटरडे शाम को पाँच बजे आता है, तो काफ़ी ऐसे एडिटोरियल्स आए थे पिछले दो महीनों में, तो कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स जो भी हाल ही में अभी कुछ पिछले दस दिनों में जो आए थे, तो वो आपके सामने में यहाँ पे मैंने लिखे हुए हैं। तो ये एडिटोरियल्स का एनालिसिस भी आप देख सकते हैं, इनको न्यूज़पेपर्स में से भी आप पढ़ सकते हैं। सो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। तो मिलेंगे बहुत जल्दी एक और टॉपिक के साथ, इंटरनेशनल रिलेशंस रिलेटेड रिलेटेड। तो दोस्तों आप अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much, जय हिंद।